हेलो फ्रेंड माइन इस रंजना और इस वीडियो में हम सिखेंगे कि एन्पिटेल का रिजिस्टर कैसे करें और यह question एक एक वीवर ने पूछा था कि मैं कैसे इस पर एन्पिटेल पर रिजिस्टर करते हैं और कोई भी subject कैसे हम लोग स्टेडि कर सकते हैं तो इस सभी question का प्रोग्रामिंग फॉर्ड टेक्नोलाइन कोर्स अन्लाइन डाल ले उसके बाद जस्ट इंटर किजिए तो यहां पर सबसे पहला जो लिंक को लिए उसे आप टैप कर लेजे अन्लाइन कोर्स आप जब इसको खोलते हैं तो यह साइट कुछ ऐसी खुल के आती है और यह साइट है नेशनल प्रोग्रामिंग फॉर टेक्नोलोजी इनहांसमेंट और यहां पर आपको एक लॉग इन लिख के आएगा इसको क्लिक कर ले और क्लिक करने के बाद जस्ट आपको अपना जीमेल होता है और जीमेल डालते ही यहां पर आप साइन इन हो जाएंगे और उसके बाद आपको जो भी सब्जेक्ट को इन्रोल करना उसको इन्रोल कर लेजी और यहां से मैं एक कोई भी अपना जीमेल चूज कर लेती हूं उसके बाद आप यहां पर जो पास्वर्ड उसको डाल इस ते क्विट टाइम और यहां पर आपको यहां पर साइन हो जाएंगे उसके बाद यहां पर देखिए कि अभी लेटेस में क्या आई है टोटल इन्रोल्मेंट जन्वरी टू अप्रेल टू थाउजन नाइंटीन वन टू और वन फबरी से आपका यह कोर्स स्टार्ट हो रह आपको पहले इन्रोल करना तो यहां पर आपको सब्जेक्ट खुल के आ रहे हैं और दूसरा टोटल एक्जाम रेजिस्टेशन फॉर जन्वरी टू अप्रेल तो यहां पर आपको यहां पर डिस्क्रिप्शन में दिया तो आप उसको समझ सकते हैं तो मान लेजे आपको अगर आप किसी भी दिपाय्टमेंट से हैं मालेजे आपको डिपाय्टमेंट इलक्ट्रोनिक एंड कम्मीकेशन इंजिनरिंग है तो यहां पर आपना क्लिक कर लीजे उसके बाद इससे सब्जेक्ट से रिलेटेर्ट जैसी ए शब्जेक्ट इलक्ट्रोनिक में आता है इन् पर यह रिजिस्टेशन फॉर्म खुल के आ जाएगा तो यह आपना अपना जो भी आपका नाम है वो डाल लेजी मुबाइल नंबर जीमेल अड्रेज जो है अभी आपने जो लॉग इन किया था वो है और आपकी काटेग्री क्या है किस एज से भी लॉग करते हैं आप डाल लेजी यहां पर बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है कि आपने इस कोर्स को क्यों जो जोईन किया आपने नालेज को बढ़ाने के लिए तो यह सिंपल सा कोशन है आप इसको भड़ लीजी उसके बाद आप सिंपली यहां पर लास्ट में आप सनाएगा कि यहां पर आई अब इस वीडियो में प्रॉलम आपको लग रही है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें क्योंकि यह वीडियो नहीं चांत्नियों को लंबी हो और hope you enjoy this video thanks for watching